कहते हैं प्रधिपा किसी की मौताज नहीं होती और जहां मेहनत और लगन से कोई काम किया जाए तो यकीनन वो बेहतरीन ही साबित होता है ऐसा ही कुछ कर दिखाया है गांदरबल वाधपुरा के 11 वर्षिय मौहमद यासर ने जिनने बच्पन से पेंटिंग करने का बेहत शोग था और धीरे धीरे उनका ये शोग उनकी पहले पसंद बन गया मौहमद यासर कई पेंटिंग्स बना चुके हैं लेकिन उनका कहना है कि स्कूल में पहले तो पेंटिंग करवाई जाती थी लेकिन अब नहीं करवाई जाती और अगर पेंटिंग करवाना सिखाया जाए तो मेरे जैसे ऐसे बहुत से बच्चे हैं जिनने पेंटिंग बहत मुहमद यासर संसेट, नाइट स्काई और स्केचिस बहुत खुबसूरती से कागस पर उतारते हैं मुहमद पेंटिंग की तालेम कहीं और से नहीं बलकि खुद सही सीखने की कोशिश में जुटे हुए है उनका कहना है कि उनकी माँ उनका काफिस सहयोग करती है और जिस भी चीज की जरूरत उने रहती है उनकी माही उन्हें वो सब सामान ला कर देती है नहीं मारते हैं वो जब मुझे किसी सामान की जरूरत होती है मेरी मामा मेरे लिए लाती है वो कभी मुझे मना नहीं करती है सब लोग असब लोग उनको देखता था यह यह लोग पेंटिंग कर रहे हैं मैं भी फिर करता था फिर मैं कभी कभी रफ पे भी बनाता था स्कूल के रफ पे फिर मुझे टीचर से डांट भी पड़ती थी ये क्या कर रहे हो मेरे लिए सब कुछ चीज लाते हैं मैं जो भी उनको कहता हूं वो मुझे वो मेरे लाते हैं सब कुछ मैं संसेट बनाता हूं, नाइट स्काइब बनाता हूं और स्केच भी बनाता हूं मांट अफरस्ट की मैं हमेशा से बनाना चाहता था लेकिन वो बनती ही नहीं कभी नहीं मैं खुदी सीखता हूं मैं खुदी सबन को देखता हूं और फिर मैं सीखता हूं और अब मैं सिख रहा हूं और खुद कुछ नई पहले वो सिखाते थे लेकिन अब नहीं सिखाते हैं हाँ ऐसी चीज होनी चाहिए स्कूल में अपनी ममा को क्योंकि वो मुझे मेरे लिए हमेशा चीजे लाती है और मैं जब भी उनको बोलता हूं वो लाती है मेरे लिए चीजे वो कभी मना नहीं करती है और उन्हेंने मुझे थोड़ा थोड़ा सा सिखाया है प्रताब वोल्ड स्कूल विद लेटिस टेक्नोलजी इन टीचन अड लर्निग अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारा फेस्बुक पेज लाइक जरूर करें फो इनिपर्टीजमेंट प्लीज कॉंटेक्ट 705-109-1811